हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Krystal All की इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। आज हम बात करने वाले हैं अपने सोलहवें Video Lectures के ऊपर, जिसमें हम बात करेंगे संधि के ऊपर। ठीक है, तो संधि कहीं ना कहीं एक सबसे इम्पोर्टेंट सेक्शन है CUET UG के लिए और, और अन्य कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए जहाँ हिंदी पूछा जाता है। तो संधि एक बहुत बड़ा सेक्शन है जहाँ से बहुत सारे सवाल पूछे जाते हैं, क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले इसको आप ध्यान से पढ़िएगा और ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करिएगा। ठीक है, क्या है, इस संधि के हम लोग एमसीक्यू भी लाएंगे और आप इसको जितना ज़्यादा देखिएगा, एमसीक्यू करिए और जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करिएगा उतना आपके लिए फ़ायदेमंद होगा, स्पेशली हिंदी भाषा के लिए। ठीक है, जो लैंग्वेज टेस्ट है, लैंग्वेज सेक्शन है, उसमें संधि बहुत बड़ा एक पोर्शन है। तो सबसे पहले है कि संधि किसे कहते हैं। ठीक है, तो संधि संस्कृत भा-, संधि क्या है कि संस्कृत भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है मेल। ठीक है, जब दो वर्ण मिलकर एक नया अक्षर बनाते हैं तो उस विकार, विकार का मतलब होता है उसमें परिवर्तन जो आता है उसे संधि कहते हैं। ठीक है, तो साधारण शब्दों में अगर कहें कि दो वर्णों के मेल से जो विकार उत्पन्न होता है, उसमें जो परिवर्तन आता है उसे हम संधि कहते हैं। ठीक है, दो वर्णों के मेल से उसमें जो नया वर्ण बनता है या फिर उसमें जो विकार उत्पन्न होता है, परिवर्तन उत्पन्न होता है, उसे संधि कहते हैं। तो संधि कितने प्रकार के होते हैं? संधि तीन प्रकार के होते हैं। पहला है स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। तो, अ, सबसे पहले बात करेंगे हम, अ, स्वर संधि के ऊपर, जिसमें है कि, अ, स्वर संधि किसे कहते हैं। तो स्वर संधि जैसे कि इसमें पता चल रहा है स्वर, ठीक है, और संधि, तो दो स्वरों के बीच जब संधि होता है, ठीक है, तो उसको क्या कहेंगे, स्वर संधि कहेंगे। इसमें क्या लिखा गया है वो देखते हैं कि स्वर संधि में दो स्वरों का, दो स्वरों का मेल होता है, जैसे, अ, परम जोड़ अर्थ। ठीक है, तो यहाँ परम में क्या है कि परम में अ छुपा हुआ है, ठीक है, और अ और अ में संधि हुई तो अ और अ मिलके क्या हुआ, आ बना। ठीक है, तो क्या हुआ कि यहाँ दोनों क्या है, स्वर वर्ण के अंतर्गत आते हैं, तो इन दोनों के बीच जो संधि होता है उसे हम स्वर संधि कहते हैं। और आगे बात करते हैं अब, तो स्वर संधि के भी पांच भेद होते हैं। स्वर संधि के भी पांच भेद होते हैं। पहला दीर्घ संधि, दूसरा गुण संधि, तीसरा वृद्धि संधि, तीसरा यण संधि, चौथा अयादि संधि। ठीक है, तो जब इसमें बात करते हैं हम सबसे पहले दीर्घ संधि के ऊपर, तो क्या है कि अ आ से परे, अ आ पर दोनों, मतलब परे मतलब क्या होता है कि बाद। ठीक है, अ और आ के बाद अगर अ और आ दोनों अगर समान वर्ण वाले आए, ठीक है, या फिर किसी वर्ण के बाद उसी वर्ग के समान वर्ण आए, तो वो दोनों मिल क्या हो जाते हैं, वो सब आ, दीर्घ हो जाते हैं। दीर्घ से मतलब क्या है कि वो दीर्घ वर्ण हो जाते हैं, बड़ी मात्रा उनमें हो जाती है, ठीक है। जब दोनों मिल आ, आगे देखते हैं, इस संधि का परिणाम दीर्घ स्वर होता है, अतः इसे दीर्घ संधि कहते हैं। इसमें क्या होता है कि समान वर्णों में होता है और वह जब समान समान मिलता है तो समान दोनों सेम रहते हैं, तो क्या होता है कि वह दीर्घ रूप ले लेता है, इसलिए इसको दीर्घ संधि कहते हैं। जैसे एक उदाहरण, अ और आ के बीच संधि होगा तो आ बनता है। इसके उदाहरण है कर्म धन अनुसार, ठीक है। तो कर्म में क्या है, म, म धन धन अ, ठीक है, इससे बनता है म। तो इसके अ, इसके अ, ठीक है, और इसके अ के बीच संधि हुई अ, अ धन अ, ठीक है, इससे क्या मिलके बनता है आ, ठीक है। तो दीर्घ बना तो क्या है, कर्म धन अनुसार, तो क्या बनेगा, कर्मानुसार, ठीक है। इसी तरह न्याय जोड़ अधीश, ठीक है, तो न्यायाधीश, ठीक है। आ, आ अ जोड़ आ में देखते हैं तो भोजन धन आलय, ठीक है, तो भोजनालय। सत्य धन आग्रह, सत्याग्रह, ये इंपॉर्टेंट है, सत्याग्रह, ये याद रखिएगा, ठीक है। दस धन आनंद, दस आनंद, तो इसमें क्या है कि आ और आ, ठीक है, दोनों समान वर्ग के हैं, इसमें दोनों मिलते हैं तो दीर्घ हो जाता है। उसके बाद आ धन आ, तो क्या है कि महाजोर आत्मा, महात्मा, ठीक है। ये सब क्या है कि दीर्घ संधि के उदाहरण है। आपसे कैसे सवाल पूछे जाएंगे कि दे दिया जाएगा कि महात्मा किस संधि का उदाहरण है, तो आपको वहां बताना होगा कि यह दीर्घ संधि का उदाहरण है, ठीक है। अ जोड़ आ, ठीक है, भोजन धन आलय, भोजनालय। गज धन आनन, गजानन, ठीक है। ई धन ई, ठीक है, यहाँ क्या हो जाएगा, दीर्घ ई हो जाएगा। कवि धन इंद्र, कविंद्र। यति जोड़ इंद्र, यतीन्द्र। ये सब इंपॉर्टेंट है, ये सब पूछे, इसमें कैसे सवाल पूछे जाते हैं ऐसे समझिए आप कि एक सवाल दे दीजिएगा प्रतीक्षा, ठीक है, प्रतीक्षा में कौन सी संधि है, आपको वहाँ उदाहरण दे दिया जाएगा स्वर संधि। स्वर संधि स्पेशली देता है कभी कभी तीनों में, नहीं तो नॉर्मली देता है दीर्घ संधि, यण संधि, विसर्ग, अयादि संधि, ठीक है, और गुण संधि। तो आपको स्वर वाले भेद में जब तक आप अच्छे से क्लियर नहीं किए रहिएगा उसको, तब तक वहाँ जवाब नहीं दे पाइएगा, तो इसलिए इसको अच्छे से पढ़िएगा। ई धन ई, ठीक है, तो प्रतीक्षा, ई धन दीर्घ ई धन दीर्घ ई, तो नदी, इसका क्या उदाहरण हो गया, नदी धन ईस, नदीस, ठीक है। उ धन उ, ठीक है, लघुत्तर। सुक्ति, ये इंपॉर्टेंट है। आ, यहाँ क्या है कि ह्रस्व उ है, इसमें ह्रस्व उ मिला तो दीर्घ उ बन जाता है। दीर्घ उ और दीर्घ उ मिलकर भी दीर्घ उ बनता है। इसमें क्या याद रखिए कि दीर्घ संधि में कोई भी मिलेगा तो वह दीर्घ ही बनेगा, ठीक है। भूज और ऊर्जा, भूर, भूर्जा, ठीक है। आगे बात करते हैं गुण संधि के ऊपर, ठीक है। तो आ आ के आगे, ठीक है, ई ई उ ऊ या री आता है तो क्रमशः क्या हो जाता है, आ ई उ के स्थान पर ए, ठीक है, उ और उ के स्थान पर ओ, ठीक है, और री के स्थान पर क्या होता है, अर हो जाता है, ठीक है। तो आ या आ के आगे ई या ई आए तो यह ए बन जाता है। जैसे अ और ई के उदाहरण में देखें, ए बना तो नर जोड़ इंद्र, ठीक है, तो नरेंद्र। अ जोड़ ई में क्या बना, नर जोड़ ईश, तो नरेश। ये याद रखिएगा कि अ और ई धन मिलके क्या होगा, दीर्घ ई, ये दो ह्रस्व ई दोनों मिलकर ए बनता है, ठीक है। अ और आ दो के आगे उ या उ आए तो दोनों मिलकर क्या बन जाता है, ओ बन जाता है, ठीक है। अ, अ जोड़ ह्रस्व उ ओ बना तो क्या हुआ, वीर जोड़ उचित, वीरोचित, ठीक है। अगला है जल धन उर्मी, ठीक है, तो ये भी ओ बनेगा, जलोर्मी, जल धन उर्मी, जलोर्मी। आ या आ के आगे अगर री आए तो क्या बन जाता है, अर बन जाता है। इसमें क्या है, आ, इसमें आप देख सकते हैं महा, आ, हाँ महाजो ऋषि तो महर्षि, ठीक है। इसमें बताते हैं आपको महाधन ऋषि, तो यहाँ क्या है, आ है, ठीक है, और री मिला तो अर बन जाएगा, तो महाधन महा महाधन अर, ठीक है, सी, तो अर क्या है, अ, अ जो है आधी मात्रा है तो क्या र ऊपर चला जाएगा, तो ये कैसे लिखते हैं इसको, महर्षि, ठीक है, महर्षि। वृद्धि संधि में क्या है कि जब अ और आ के बाद ए ए हो, ठीक है, तो वह ओ और ओ हो जाता है, ठीक है, इसे वृद्धि संधि कहते हैं। इसमें क्या होता है कि मात्रा की वृद्धि होती है, जैसे अ और ए मिलेगा मिलेगा तो ए बनेगा, ठीक है, एक जोड़ एक, एकाएक। इसमें क्या है, एक मात्रा की वृद्धि होती है, आ जोड़ आ ए तो एव, ठीक है, सदा जोड़ एव सदैव। अ जोड़ अ आ से परे, ठीक है, अ और आ के उसके बाद आ और अ हो तो अ बन जाता है, ठीक है। तो इसमें क्या होगा कि आ जोड़ अ से बना, ठीक है, ये हो गया। इसका उदाहरण है कि महाजोर औषधि, महौषधि। आगे बात करते हैं यन संधि के ऊपर।
ई ई ई ह्रस्व ई दीर्घ ई उ में दोनों उ है, ह्रस्व उ दीर्घ उ, री के बाद कोई भिन्न स्वर आए, ठीक है, तो ई आ ई ह्रस्व ई दीर्घ ई का उ य, ठीक है, क्या हो जाएगा, ई ह्रस्व ई और दीर्घ ई का य हो जाएगा और उ ह्रस्व उ दीर्घ उ का व हो जाएगा, री का र हो जाएगा। जैसे ई और ई के बाद से अलग कोई स्वर आता है तो ई का य हो जाता है, जैसे ई और अ जोड़े तो या हो गया, ठीक है। तो यदि जोड़ अपि, ठीक है, यदि जोड़ अपि, यद्यपि, अपि होगा, यहाँ अप लिखा गया है, अपि होगा, यहाँ अपि होगा, ठीक है, यह अपि है। यदि उ और उ के बाद कोई भिन्न स्वर आए तो उ उ उ, ठीक है, मतलब कि उ ह्रस्व उ दीर्घ उ का व हो जाता है। जैसे उ जोड़ आ, ठीक है, तो वा हो गया, तो सु जोड़ आगत, स्वागत, ठीक है, तो सु उ का क्या हो गया कि व हो गया, यहाँ आधा सा बच गया तो उसको स व संयुक्त हो गया। री के बाद कोई भिन्न स्वर आए तो र हो जाता है, जैसे री है, ठीक है, री धन आ, ठीक है, तो रा बन गया। मातृधन आदेश, ठीक है, तो मा, मात्रा आदेश, ठीक है। उसके बाद आयादि संधि, ठीक है, जब ए ए ओ औ के बाद कोई अन्य स्वर आए तो ए का आए, ए का आए और ओ को अब हो जाता है। क्या है, ए का आए, ठीक है, और ए का आए और अब को औ हो जाता है, तो इसको अयादि संधि कहते हैं, ठीक है। इसमें ऐसे समझिए, अ जोड़ ए मिलके क्या बना, आए, ठीक है, तो ने जोड़ अन, नयन, ठीक है, ए जोड़ अ गा आए, ठीक है, गय जोड़ अ गायक, ओ जोड़ अ अब बना, ठीक है, पो जोड़ अन पावक, पवन, ठीक है, औ जोड़ अ आव, ठीक है, तो प जोड़ अन पवन, हाँ, तो इसी तरह क्या है कि पवन बन जाएगा, ठीक है, अयादि संधि होगा, यहाँ पे एक मिस्टेक है, अयादि, ठीक है, अयादि संधि होगा। आ, बाकी आ, ये थोड़ा बड़ा टॉपिक था, इसको हम मतलब कि शॉर्ट में लिए हैं। आ, इसमें अगले टॉपिक में हम बात करेंगे व्यंजन संधि के ऊपर। तब तक एक बार हम ओवरव्यू लेते हैं, इसमें ज़्यादा आगे बढ़ने से कुछ है नहीं। अब जब तक इसको रिवीजन नहीं करिएगा तब तक कुछ नहीं होगा, ठीक है। इसमें हम एमसीक्यू भी लाएंगे। तो संधि किसे कहते हैं, तो संधि का मतलब होता है ज्वाइन, ठीक है, संधि मतलब ज्वाइन, ज्वाइनिंग या जोड़ना, ठीक है।
तो जब दो वर्णों को जोड़ा जाता है तो उसमें क्या होता है कि उसमें कोई चेंजेस आते हैं, तो उसको हम उस जो परिवर्तन है उसमें जो विकार है उसको संधि कहते हैं। संधि के तीन भेद होते हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। तो स्वर संधि किसे कहते हैं कि जब दो स्वरों के बीच में मेल होता है तो उसे स्वर संधि कहते हैं, ठीक है। और स्वर संधि के क्या है कि पांच उपभेद हैं, संधि के तीन भेद हुए, ठीक है, और स्वर संधि के पांच भेद हुए, मतलब कि पांच उसके उपभेद हुए, दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि और अयादि संधि, ठीक है। और जब बात करते हैं दीर्घ संधि में तो इसमें क्या होता है कि इसमें दीर्घ वर्ण हो जाता है, अ और आ कोई भी समान वर्ण जुड़ता है या फिर उसी वर्ण का वर्ण जुड़ता है तो वह दीर्घ रूप ले लेता है। इसमें उदाहरण अच्छा है, विद्यालय है, प्रतीक्षा है, ठीक है, ये सब उसके उदाहरण है। गुण संधि में क्या होता है कि जब अ आ और ई यू उरी के आगे ए आ, ठीक है, अ आ के बाद ई दीर्घ ई ह्रस्व ई उ ह्रस्व दोनों उ ह्रस्व उ दीर्घ और री आते हैं तो क्रम से क्या हो जाता है, ए ओ और अर अर हो जाता है। तो क्या होता है कि गुण संधि हो जाता है, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, गुण संधि में क्या होगा कि ए ए ओ और अर बनता है। इसमें इंपॉर्टेंट उदाहरण है जलोर्मी, ठीक है, महर्षि, ये सब किसके उदाहरण हैं, आपके गुण संधि के उदाहरण हैं। नरेंद्र, नरेश, ये उदाहरण से आपसे पूछे जाएंगे। वृद्धि संधि में क्या है कि इसमें क्या होता है कि इसमें मात्रा की वृद्धि हो जाती है। जैसे एक जोड़ एक में क्या है कि अ जोड़ ए मिलकर ए बना, एक एक हो गया, ठीक है। इसी तरह इसमें आगे होगा। अब यन संधि में क्या है कि ई ई उ री के बाद में कोई भिन्न स्वर आए तो उसके स्थान पर य, ठीक है, अ ह्रस्व दीर्घ के स्थान पर य, उ ह्रस्व उ दीर्घ के स्थान पर व और री के स्थान पर र हो जाता है, ठीक है। जैसे कि यदि जोड़ अपि में ई और अ के स्थान पर अपि, यदि जोड़ अपि जोड़ यद्यपि हो गया, उ जोड़ उ के स्थान पर कोई भिन्न स्वर आए तो उ क्या हो जाता है, वह हो जाता है। जैसे उ जो के उ के उ और आ जुड़ा तो ठीक है, उसके उदाहरण वाह हो गया। उसके उदाहरण देखते हैं, सु जोड़ आगत स्वागत, ठीक है। री के बाद कोई भिन्न स्वर आता है तो री का र हो जाता है। जैसे मातृ, ठीक है, धन आदेश, तो यहाँ क्या होता है कि रा हो जाएगा तो मात्रादेश हो जाएगा। अयादि संधि में क्या है कि अयादि संधि में क्या है कि जब ए ए ओ के बाद कोई भिन्न स्वर आता है तो उसका आय, ए का आय, ए ए का आय, ठीक है, और ओ का अब हो जाता है और औ का आब हो जाता है। तो इसमें मेनली क्या है कि नयन, गायक, पवन, पवन, पवन पावक, ये सब जो है अयादि संधि के उदाहरण होते हैं, जिसमें अय, अब और आब आते हैं, ठीक है।
बाकी इस, इसकी, इसके बाद हम बात करेंगे संधि के दूसरे टॉपिक के ऊपर, जिसमें दूसरे प्रकार के ऊपर, जिसमें हम बात करेंगे व्यंजन संधि के ऊपर, ठीक है। तो तब तक आप हमसे जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जब नेक्स्ट वीडियो आए आपके पास उसका नोटिफिकेशन जल्द से जल्द पहुंच जाए। इसके लिए आपको क्या करना होगा, उसके बेल आइकन दबाना होगा। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, ठीक है। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है व्यंजन संधि।